So dear student, अभी हम लोगों ने उस स्टेज पे पहुंच गए हैं जहां पर हम vibration के न्यूमेरिकल्स कर सकते हैं, क्योंकि अभी हम लोगों ने Natural Frequency फाइंड आउट करना सीख लिया है, that is under root K by M, और कुछ कुछ कंडीशन में under root G by del. तो ये फर्स्ट Numerical आज हम शुरू करते हैं spring mass damper, spring mass system पे, डैम्पर इज नॉट देयर। तो Numerical है, A spring mass system has spring stiffness of K Newton per meter. ठीक है, तो Numerical वन, मैं गिवन डेटा भी साथ साथ ही लिखता हुआ चलता हूँ, बोलता जाता हूँ। ठीक है, सो आपको बोला एक स्प्रिंग मास सिस्टम है। जब भी एक स्प्रिंग मास सिस्टम है, vibration के Numerical में हमेशा एक चीज का ध्यान रखो, भले ही आपको कितना ही आए, आप वो सिस्टम जरूर बनाओ। तो उसने बोला एक स्प्रिंग मास सिस्टम है, भले ही सिर्फ एक ही स्प्रिंग और मास को बना के छोड़ दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर जरूरी है। एक स्प्रिंग मास सिस्टम है जिसकी स्टिफनेस यानी के की वैल्यू दी हुई है, स्टिफनेस कितनी दी हुई है, के न्यूटन मीटर, मतलब के ई दिया हुआ है, and a mass of M K G, तो जो एम हम छोटा ले रहे थे उसकी वैल्यू इन्होंने दी है बड़ा एम, तो ये हो गई stiffness and this is mass. ठीक है, मास और स्टिफनेस की वैल्यू दी है। It has a natural frequency of vibration as 12 hertz. उसने क्या दे दिया है, Natural Frequency. अब यहां पर मैं Natural Frequency लिख रहा हूं, इसको कन्वर्ट करना मैं बताऊंगा। Natural Frequency उसने दिया है 12 हर्ट्ज। अभी तक हम लोगों ने हर्ट्ज वाली यूनिट से डील नहीं किया, हम लोग रेडियन पर सेकेंड से कर रहे हैं। अब क्या बोल रहा है, an extra 2 kg mass is coupled with the previous mass. Extra 2 kg mass, तो extra 2 kg mass is coupled with, is coupled with the previous mass, जो कि extra 2 kg mass plus जो कैपिटल M हो गया। तो नई जो कंडीशन हो गई वो क्या हो गया मेरा M plus 2, नए वाले मास की condition. And the natural frequency reduces by 2 hertz. जब मैं इस M मास में, इस M मास में 2 kg ऐड करूंगा तो उसकी जो Natural Frequency है वो 2 हर्ट्ज कम हो जाएगी, 2 हर्ट्ज कम हो जाएगी। तो जो न्यू Natural Frequency है, न्यू Natural Frequency वो कितनी हो जाएगी, 12 minus 2 that is 10 hertz. ठीक है, find the value of K and M, find K and, ठीक है। तो दिस इज योर प्रॉब्लम। क्या है प्रॉब्लम में, एक स्प्रिंग मास सिस्टम है, उस मास, उस स्प्रिंग की कोई, उस स्टिफनेस कोई वैल्यू है, कुछ मास की वैल्यू और उनकी Natural Frequency 12 हर्ट्ज दे दी। अब क्या कर रहा हूं, एक और मास में 2 केजी उसमें ऐड कर रहा हूं। तो जैसे ही मैंने इसमें 2 केजी ऐड किया तो उसकी Natural Frequency कितनी हो गई, 10 हर्ट्ज हो गई, 2 कम हो गई। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। के बाय एम बहुत आसान टाइप के सवाल है, आते बहुत ही हैं। क्या करूं, सबसे पहले तो मेरी जो Natural Frequency थी वो क्या थी, omega under root K by M, और मुझे पता है कि F N equals to omega N upon में 2 पाई, ओमेगा एन अपॉन में 2 पाई, ठीक है। Now omega N radian per second में, और जब इसको 2 पाई से डिवाइड करूंगा तो ये frequency इन हर्ट्ज निकल जाएगा when this is in radian per second, radian per second. जब ये रेडियन पर सेकंड में होगी तो ये किसमें हो जाएगी, ओमेगा यहां पर रेडियन पर सेकंड है, ठीक है। तो ये हर्ट्ज में होगी। अभी मेरे को हर्ट्ज में दी हुई है, तो हर्ट्ज में दी हुई है तो एफ एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एफ एन की वैल्यू हो जाएगी 1 अपॉन में 2 पाई अंडर रूट के बाय, ठीक है। तो पहले केस में मुझे दिया है 12 hertz, that is equals to 1 upon में 2 pi under root K by M, ये इधर गया तो 12 into 2 pi that is equals to under root K by M. This is your first equation. Now in the second case when m is increased by 2 kg, natural frequency 10 hertz हो जाएगी। तो ये पहला बोल देता हूं इसको, एफ एन टू क्या हो जाएगा, 1 अपॉन में 2 pi under root, under root K by now capital M plus 2। तो यहां पर ये कैपिटल एम हो जाएगा इसका मास, ठीक है, कैपिटल एम बाय 2। तो एफ एन कितना हो जाएगा मेरा, 10 hertz, 10 into 2 pi that is equals to under root K by M plus 2। This is equation number 2। तो ये हो गई हमारी सेकंड इक्वेशन जब हम लोगों ने कैपिटल एम यूज कर लिया, एम प्लस टू, टू के जी, तो ये 10 हर्ट्ज हो गया था। अब इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर देता हूँ। जब इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड किया, इक्वेशन 1 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है, तो जब डिवाइड किया तो क्या हो गया, 12 into 2 pi अपॉन में टेन इंटू टू पाई। यहाँ पर ये है under root K by capital M upon में अंडर रूट के अपॉन में कैपिटल एम प्लस, ठीक है। अब ये देखो टू पाई टू पाई चले गए, ये के से के चला गया, ये ऊपर पहुंच गया, ये नीचे आ गया। This is 1.2, 12 divided by 10, that is equals to capital M plus two upon में स्क्वायर किया, 1.2 का square equals to M plus two upon में एम। तो जब इस इक्वेशन में अब ये आ गया ना, लीनियर इक्वेशन आ गई, ये इधर चला गया, तो 1.2 का square into M that is equals to M plus two, ये इधर आएगा, यहाँ देखो तो ये आ गया एम, जब इधर आया तो ये हो गया 1.2 का square minus one that is equals to two, तो m will be equals to two upon में माइनस, तो यहां से हमारी m की वैल्यू आ जाएगी। नाउ जैसे ही मेरी m की वैल्यू आई, ये आएगी लगभग आपकी 4.545 केजी, इसके आसपास ही आएगी। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे k निकालना है, तो फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देता हूँ। Put in first equation, put in equation 1, तो क्या हो गया ये 24 pi is equals to under root K upon में m की जगह रख दिया 4.54, इसको स्क्वायर किया k into four point five four five, so k की वैल्यू आ गई 24 पाई का whole square into four point, so the k will be around 837.83 newton per. This is the value of k. So this is uh, one kind of simple numerical जिसमें k और m की वैल्यूज नहीं देके frequency की वैल्यू दे दी है और उसमें एक पैरामीटर में कुछ वैल्यूज इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए बोला था। So this is all about the numerical on spring and mass system. Thank you.